काल के परे आदी गुरु शिव की चेतना से प्रकाशित शाश्वत सनातन नगरी काशी काशी का सबसे प्रमुक केंद्र है श्रीकाशी विश्वनात मंदिर द्वादर्श जोतर लिंगों में से एक काशी विश्वेश्वर के दरशन करने हर वर्ष करोणों श्रधालू विश्व के कोने-कोने से काशी आते हैं बारवी शताब्दी में जब सनातन संस्कृती का सूर्य अपने चर्मोत कर्ष पर था तब सर्व प्रथम कुछ आतताईयों की कुद्रिष्टी काशी पर पड़ी और काल के वज्र को स्वैम महाकाल को भी जिलना पड़ा। परंतु इस रक्त रंजित काल में भी अदम्य आस्थावानों ने काशी विश्वनात मंदिर की जियोती को अखंड बनाए रखा। जिसमें सबसे प्रमुक भुमिका निभाई इंदौर की महारानी अहिल्या बाई हुलकर ने जिन्होंने 1777 में शिरीकाशी विश्वनात मंदिर का भव्य निर्मान कराया। महाराजा रंजी सिंग ने 1835 में मंदिर के शिखर को स्वन मंदित करवाया। अपने नए मंदिर में प्रतिष्टित बाबा विश्वनात पुना पूरे विश्व से अपने भक्तों को आकर्शित करने लगे। समय के साथ शधालूं के जन सहलाब के समक्ष काशी की गलियां संकरी पढ़ने लगी। प्राचीन मंदिर अतिक्रमण में चिपते चले गए और बाबा विश्वनात का दर्शन भक्तों के लिए दुर्गम होता चला गया। 1916 में जब महात्मा गांधी काशी विश्वनात का दर्शन करने आये तो इस शेत्र को देखकर उनका मन बहुत व्यथित हुआ। काशी हिंदू विश्व विद्याले में अपने वक्तफिय में अपनी इस पीड़ा को व्यक्त करने से वो अपने आपको रोक नहीं पाए। प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने काशी का जन प्रतिनिधी मन्ने के बाद अपने परिश्रम की परकाष्ठा और द्रड इच्छा शक्ती से काशी के सर्वांगीन सर्व स्पर्शी और सर्व समावेशी विकास की अभुत पूर्व यात्रा प्रानम की। प्राचीन काल में मागंगा से जल भर कर सीधे बाबा विश्वनात को अर्पित करने की परंपरा थी, जो कालांतर में अन्योजित निर्मान के कारण अवरुद्ध हो गए। प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने लोक आस्था से जुड़ी इस विशिष्ट प्रथा को पुनर जीवित करने का निर्मने लेते हुए मागंगा को बाबा काशी विश्वनात से पुना मिलाने का संकल्प लिया। शान्करो महादेवदेव शान्करो महादेव शेवक सब जाके शान्करो महादेवदेव जब इस अबसे पहले प्रधान मंत्री ने जब जब मुझे समझाया तो एक ख़ज निकालके उनहों पने पैन से पेले ड्राइंग बनाया। पुले गंगा से होते हुए चड़के पिल्ग्रिम्स उपर आ सके और ऐसे बनाना है कि उनका मन प्रफुलित हो जाए। परंतु सामने थी चनोतियों की विशाल परवत श्रिंख लाएं। पांश लाग स्क्वैर फिट में विस्तारेत काशी विश्वना धाम परियोजना को बनाने के लिए आवश्यक था एक हजार से ज्यादा भवन मालिकों को स्थानान तरण के लिए सम्मान पूर्वक सैमत कराना, अतिक्रमित मंदिनों को मुक्त कराना, सघन आबादी की बीच जरजर हो चुके प्राचीन मंदिनों को बचाते हुए संक्षिप्त समय में नव निर्मान कराना। ऐसी चिनोती पूर्वक परियोजना को अवरोधों और मुकद्मों से मुक्त रखने के लिए माननीय प्रधान मंतरी ने सम्वाद और समन्वे का अदभुत मंतर दिया। उनकी इस दूर दृष्टी से बाबा का धाम टीजी से अपनी पूर्वता की ओर बढ़ने लगा। भस्मंग सी सगंग वहनाती बला प्रचंड गोरी अरदंग संग रांग बांग चांगे शंद करो माहने वरे। कौन ऐसा भारती होगा जो अपने जीवन में एक बार कासी और मागंगा की दर्शन और स्नान करने का अउसरन अपने मन में समेटे हुए हो। उस प्रकार की सुविधा देना उस प्रकार का सुरूब भी देना है। और मज़े लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी के आने के बाद इस संभव हो पाया है। इस जटल परियोजना की प्लानिंग, डिजाइनिंग और आर्किटेक्चर में पग पग पर माननिय प्रधानमंत्री ने अपना स्पष्ट द्रिष्टिकोन रखा। उनके मार्ग दरशन में पूरा परिसर दिव्यांगों के लिए सुगम्य बनाया गया। करोना काल में भी विकार्य की प्रगती का आनलाइन अवलोकन करते रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का निश्य अतल था और बाबा विश्वनात पर विश्वास अडिग। दोरिबसत सदासंग भास्मलसतांग अंग सीसगंग केदगंग भाहन विशभागे। शंकरु महदेवदे। समस्त विश्व के शिव भक्तों का स्वप्न आज पून रूप ले चुका है। भगवान शिव का गंगा से मिलन पुना संभव हो गया है। इस भगीरत प्रयास की सबसे प्रमुक विशिष्टा ये है कि गत चार वर्षों की इस पूरी अवधी में कभी भी दर्शनार्थियों के दर्शन बाधित नहीं हुए। और इस प्रक्रिया में जो प्राचीन मंदिर एवं विग्रह पाए गए। उन्हें इस संकुल का भाग बनाकर परिसर की भविता और सुन्दर्ता को और भी सम्रिद्ध कर दिया गया। काशी विश्वनाद धाम, काशी की अविनाशी परंपरा में नवचेतना का संचार करता है। भारत की एतिहास की इस प्राचीन पुस्तक में समस्त त्रासदियों के बाद अब जाकर एक स्वन्ने मद्धिहाय जुड़ा है। और आज जब भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री शिरी नरेंदर मुदी इसके नए स्वरूप का अनावरण कर रहे हैं, तो आईए हम सम्मिलकर इस एतिहासिक उत्सव के साक्षी बने और महान सनातन संस्कृती की दिव्य प्रभा से पूरे विश्व को आलोकित करें। मनुबुद्य हंकार चित्ता निलाहं नच श्रोत्र जिव्य नच ध्राण नेत्रे। नच प्यो मभूमिर्न ते जो नवायु। चितानन्द रूपह शिवोहं शिवोहं। चितानन्द रूपह शिवोहं शिवोहं। थाँ एवोहं शिवोहं।